Hello everyone, welcome to FOUNDATION CLASSES. My name is AMIT. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है DEVELOPMENT AND IT'S PRINCIPLES। इसका फर्स्ट पार्ट हम कल कर चुके हैं, ये हमारा सेकंड पार्ट है। जहां पे हमने टॉपिक को स्टॉप किया था एग्जैक्ट वहीं से ही हम नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। आप बार-बार इन नोट्स को अच्छे से रिवाइज कीजिए और पीवाईक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। उसके लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जहाँ पे थ्योरी की प्लेलिस्ट अलग है और पीवाईक्यू क्वेश्चंस की जो प्लेलिस्ट है वो अलग से हैं। पहले आप थ्योरी को अच्छे से रिवाइज कीजिए, then उसके बाद आप पीवाईक्यू क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए, ताकि आपको पता चल सके कि आपने जो किया है वो कितना आप कर पा रहे हो। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपको वीडियोस टाइम पर मिले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको इन नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में या फिर यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। प्रिंसिपल्स ऑफ DEVELOPMENT. कल के पार्ट में हमने 14 प्रिंसिपल्स को कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, तो हम उससे आगे नेक्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए 15 नंबर पर है DEVELOPMENT is a slow process, या फिर ग्रेजुअल भी आ, आ सकता है, आपको लिखा हुआ ग्रेजुअल आने के ज्यादा चांसेस हैं। ठीक है, अब DEVELOPMENT is a gradual process, gradual का मतलब होता है स्लो प्रोसेस। ठीक है, यानी कि जो आपका विकास है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम। जैसे देखिए, आपका बच्चा आपके साथ रहता है, ठीक है, तो उसके अंदर जो डेली चेंजमेंट होंगे ना वो आपको दिखाई नहीं देंगे क्योंकि वो आपके साथ रह रहा है। लेकिन कोई आपका दूर का रिश्तेदार है, कोई रिलेशन वाला इंसान है, ठीक है, वो बच्चे को 5 से 6 साल के बाद देखता है या 7-8 साल के बाद देखता है, तो आपने खुद सुना होगा ये चीजें, वो बोलते हैं बच्चा तो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया। ठीक है ना, क्यों? क्योंकि उन्होंने बच्चे को काफी टाइम के गैप के बाद देखा है। ठीक है, और आप बच्चे को क्या कर रहे हो, डेली देख रहे हो। ठीक है, तो जो चेंजमेंट होते हैं ना वो आपको डेली बेसिस पर दिखाई नहीं देंगे। ठीक है, वो एक गैप के बाद, एक टाइम पीरियड के बाद आपको दिखाई देने लगते हैं। ये बोला जाता है कि जो DEVELOPMENT है वो एक स्लो प्रोसेस है। ठीक है ना, जैसे आपकी हाइट है, आप डेली उसको देखोगे ना, डेली मेजर करने की कोशिश करोगे ना, तो आप नहीं समझ पाओगे अभी हाइट इंक्रीज हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, वो एक काफी एक गैप पीरियड के बाद आप उस चीज को क्या कर पाओगे, नोटिस कर पाओगे। क्यों? क्योंकि DEVELOPMENT जो होता है ना वो एक स्लो प्रोसेस है, वो एक ग्रेजुअल प्रोसेस है। ठीक है, आगे देखिए।
development is irreversible process, ठीक है। इरिवर्सिबल का मतलब क्या होता है, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपका विकास, मान लो आपका development हो गया और उसके बाद क्या होगा, वो उस स्टेज से वापस आएगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, जैसे आपकी हाइट है, अगर एक बार आपकी हाइट इंक्रीज हो गई तो ऐसा थोड़ी ना है अब कुछ टाइम के बाद वो डिक्रीज हो जाएगी, वो हमेशा क्या रहेगी, अब ऊपर ही रहेगी ना, वो आगे ही बढ़ सकती है ना, कम तो नहीं हो सकती ना। तो इसलिए बोलते हैं जो development है ना वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, ठीक है। अब आप डाउट के अंदर मत रहना, मैंने इसको स्पाइरल भी बताया था। स्पाइरल का मतलब होता है कि वो आगे पीछे होकर चलता है, वो ऐसा नहीं है कि एक साथ ऐसे ही चलता रहेगा डायरेक्ट, जैसे ग्रोथ चलती है, ठीक है। स्पाइरल का मतलब होता है अब जो आपके पीछे के अनुभव है ना उनको भी साथ लेकर चलेगा। आपने जो पहले सीखा है जो आप प्रेजेंट में सीख रहे हो ना, उन दोनों का कॉम्बिनेशन लेके तब development आगे बढ़ता है, ठीक है। लेकिन ये क्या होता है, इरिवर्सिबल प्रोसेस होती है, इस चीज को आप याद रखना, ठीक है। आगे देखते हैं, development is simple to complex, ठीक है, यानी कि सामान्य से और कठिन होता चला जाता है, ठीक है। या फिर आप इसको बोल सकते हैं development is orderly process, यानी कि ऑर्डर में होती है, ये चीज हम पढ़ चुके हैं ऑर्डर के बारे में। तो development is sequential process, यानी कि एक सीक्वेंस के अंदर होता है, यानी कि जो बच्चे का विकास है ना वो कैसे होता है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ होता है। कैसा होता है, ऑर्डरली होता है, एक सीक्वेंस में होता है, ठीक है। जैसे देखिए, जब बच्चा छोटा होता है ना तो वो लिमिटेड सोच पाता है, उसकी जो थिंकिंग है वो कम होती है, वो छोटी-छोटी चीजों के बारे में सोचेगा, यानी कि सिंपल है, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है ना, उसकी थिंकिंग क्या होती है, ब्रॉड होने लगती है, वाइड होने लगती है, वाइडर होने लगती है, ठीक है। यानी कि थिंकिंग उसकी बड़ी हो रही है तो वो कॉम्प्लेक्स चीजों की साइड बढ़ेगा, ठीक है। जैसे हम इमोशंस के अकॉर्डिंग सोचते हैं, जब बच्चे छोटे होते हैं ना तो हमारे इमोशंस क्या होते हैं, एकदम सिंपल होते हैं। लेकिन जैसे जैसे बड़े होने लगते हैं हमारे जो इमोशंस हैं वो कैसे हो जाते हैं, कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं। एक लेवल पे हम इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं कि हम अपनी चीज़ों को दूसरों से शेयर भी नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ हम अपने अंदर ही रखते हैं उन चीज़ों को, ठीक है, खुद ही उनके बारे में सोचते रहते हैं। तो हमारे इमोशंस हैं ये इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं, ठीक है। तो जब development है ना वो भी कैसे चलता है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ चलता है, ठीक है। एक ऑर्डर में होगा, यानी कि पहले बच्चा क्या होगा, पैदा होगा, पैदा होने के बाद सबसे पहले वो हाथों पर चलना स्टार्ट करेगा, फिर घुटनों के बल चलेगा, फिर पैरों के बल चलेगा। ये मैंने आपको ऑर्डरली प्रोसेस के अंदर बताया था, एक सीक्वेंस में होती है सारी चीजें, ठीक है। आगे देखिए, development हैज प्लास्टिसिटी और फ्लेक्सिबिलिटी। अब इस रिलेशन को आप स्पाइरल से कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आगे पीछे होते हुए चलता है, स्पाइरल तरीके से चलता है।
ऐसे, ठीक है। क्यों? देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं हम। यानी कि हमें पता है कि विकास आगे तो बढ़ता रहता है, लेकिन यह डायरेक्ट आगे नहीं बढ़ता है, ये स्पाइरल होता है नेचर के अंदर। इसमें क्या होते हैं, उतार चढ़ाव होते हैं। ये क्या करता है, ये अपने पूर्व जो अनुभव है ना, जो आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं, उनको साथ लेकर आगे बढ़ता है, ठीक है। जैसे देखिए अब इसका यूज क्या होता है, जैसे बच्चे को मान लो कोई बीमारी हो गई, उसको डिप्रेशन है या उसको पीटीएसडी है, ठीक है, इस टाइप की कोई भी उसको बीमारी हो गई, उसकी बोन्स हैं उनमें कुछ रोग है, या वो क्या हो गई, मुड़ गई है, आप ये मान लीजिए, ठीक है। तो बोला जाता है कि जो development है ना वो फ्लेक्सिबल है। क्यों? क्योंकि इन चीज़ों को सही किया जा सकता है। अगर development परमानेंट होता ना तो ये बीमारियां फिर ठीक थोड़ी ना हो पाती, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि जो development है वो फ्लेक्सिबल है, स्पाइरल में चलता है, ताकि जो बच्चे की बीमारियां हैं ना उनको क्या किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है, ठीक है। आगे देखिए, development is a cumulative process. अब क्यूमुलेटिव का मतलब होता है संचयी, सब कुछ जोड़कर, यानी कि बच्चे के जो development है ना उसमें सभी चीजें शामिल होती हैं। जैसे उसके पुराने एक्सपीरियंसेस हो गए, उसके प्रेजेंट एक्सपीरियंसेस वगैरह हो गए, ठीक है। यानी कि प्रेजेंट में जो है वो सब चीजें भी, और जो उसने पास्ट में एक्सपीरियंस लिए हैं, उसके जो पास्ट के अनुभव हैं, वो सारी चीजें भी, हर किसी चीज का बच्चे के development के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव प्रोसेस, यानी कि संचयी प्रोसेस, ठीक है। तो आप इस चीज को याद रखना। आगे देखिए, development is a holistic process. अब ये होलिस्टिक क्या होता है? होलिस्टिक के बारे में तो मैं काफी बार आपको बता चुका हूं। होलिस्टिक का मतलब होता है सर्वांगीण, मैंने लिख भी रखा है सर्वांगीण विकास, यानी कि सब कुछ मिलाकर, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि बच्चे का जो फिजिकल development है, जो cognitive development है, सोशल development है, इमोशनल development है, ये सब क्या होते हैं, ये सभी आपस में जुड़े हुए होते हैं। सभी का जो इफेक्ट है ना एक दूसरे के ऊपर पड़ता है, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम। जैसे आप बीमार हो गए तो नॉर्मल सी बात है भाई, फिजिकली भी आप वीक हो जाएंगे, तो फिजिकल development पर इफेक्ट हुआ ना, आप कहीं ना कहीं माइंड से क्या होंगे, अपने आप को थका हुआ महसूस करेंगे, तो आपके cognitive development के ऊपर भी इफेक्ट पड़ा, सोशल development पे भी पड़ेगा। कैसे भैया, अगर आप बीमार हैं तो आप अकेले रहना ज्यादा पसंद करेंगे, दूसरों से मिलना जुलना पसंद नहीं करेंगे, ठीक है, एकांत में रहेंगे, तो हुआ ना इफेक्ट। और इमोशनली भी इफेक्ट होता है, आपके इमोशंस के ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है अगर आप बीमार हैं तो, ठीक है। तो यानी कि आपकी जो development है वो एक होलिस्टिक प्रोसेस है, उसके ऊपर हर एक development का इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट है आपका डिफरेंशिएशन। मैंने आपको इंटीग्रेशन के बारे में तो बता दिया था, अब सब कुछ मिलाकर, तो इसी तरह होता है डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन का मतलब होता है किसी भी चीज को अलग-अलग करना।
यानी कि डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, अलग अलग तरह से सोचना। देखिए अब, यानी कि किसी भी चीज या सिचुएशन के बीच में आप क्या कर पाते हो, डिफ्रेंशिएट कर पाते हो, अंतर कर पाते हो, यानी कि चीजों को समझ पाते हो, चीजों को अलग अलग कर पाते हो, ठीक है। जैसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे एक छोटा बच्चा होता है तो हर सिचुएशन को कैसे शो करता है, रोककर शो करता है। ये एग्जाम्पल आपको मैंने एक बार पहले भी दिया था, ठीक है। अगर जैसे उसको भूख लगी है तो भी वो रोककर शो करेगा, आपने उसको इंजेक्शन लगवाया तो भी बच्चा रोता है, रोककर ही शो कर रहा है। अगर गिर जाता है तब भी ऐसे ही शो करता है, ठीक है। उसको चोट लग गई तब भी बच्चा रोता है। तो यानी कि जो छोटा बच्चा है वो अपने हर एक इमोशंस को सिर्फ और सिर्फ कैसे शो करता है, रोककर शो करता है। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है ना, वह समझने लगता है अगर भाई किस सिचुएशन में मेरे को रोना है, किस सिचुएशन में मेरे को हंसना है। अगर उसे भूख लगी है तो वो अपनी माँ से बोल देगा कि भाई मेरे को क्या चाहिए, खाना चाहिए, ठीक है ना। यानी कि वो हर सिचुएशन को फिर उसी के अकॉर्डिंग हैंडल करने लग जाता है। तो इसको बोलते हैं डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। तो जो development है वो धीरे धीरे किस तरफ बढ़ता है, डिफ्रेंशिएशन की तरफ बढ़ता जाता है, ठीक है। तो ये देखिए हमारे 21 थे, 21 पॉइंट मैंने आपको बता दिए DEVELOPMENT के अंदर, ठीक है। ये छोटे छोटे उसकी प्रॉपर्टीज लगा लीजिए आप, ठीक है, या कैरेक्टरिस्टिक्स बोल लीजिए, दोनों बात इक्वल ही हैं। इससे बाहर आपको नहीं मिलेगा, इनको बार बार रिवाइज करना और बहुत ही अच्छे से रिवाइज करना है, ठीक है। आगे देखिए, अब तक हमने पढ़ा था DEVELOPMENT के बारे में, ठीक है, अब विकास क्या होता है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे child development यानी कि बाल विकास के बारे में, ठीक है। बाल विकास क्या होता है, क्योंकि हमारे सीटेट के अंदर जो आता है वो बाल विकास से रिलेटेड आता है, DEVELOPMENT की प्रॉपर्टीज आती हैं। तो पहले हमने सिर्फ और सिर्फ DEVELOPMENT को समझा, अब हम पढ़ने वाले हैं child development के बारे में, यानी कि बाल विकास के बारे में, ठीक है। यानी कि बच्चे का जो विकास है वो किस स्टेज में कैसे कैसे होता है। तो देखिए सबसे पहले डेफिनेशन है, अब बालक के गर्भकाल से, यानी कि प्रीनेटल जो स्टेज होती है ना, वहां से, प्रीनेटल स्टेज से, ठीक है, यानी कि बालक के गर्भकाल से लेकर उसके परिपक्व अवस्था यानी कि एडोलोसेंट अवस्था तक का जो अध्ययन है ना, जो उसकी मैच्योरिटी लेवल तक का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है आपका, बाल विकास कहलाता है, ठीक है। यानी कि the study of a child from its conception till its maturity is called child development, ठीक है। आप समझ गए होंगे। आगे देखिए, जो child development है ना, इसके बारे पर, इसके बारे में सबसे पहले जो कार्य किया था वो क्या था, कोमेनियस ने, ठीक है, कोमेनियस ने, ठीक है, ये एक साइकोलॉजिस्ट हुए हैं, इन्होंने सबसे पहले कार्य किया था बाल विकास के ऊपर, child development के ऊपर, ठीक है। आगे देखिए, child development का जो वैज्ञानिक अध्ययन किया था ना, जो साइंटिफिक अध्ययन जो किया था child development का, वो क्या था, पेस्टोलॉजी ने, और कब किया था, 1774 के अंदर, ठीक है। आपको ये चीज भी याद रखनी है। आगे देखिए, एक होता है बाल आंदोलन या बाल अध्ययन आंदोलन, ठीक है, यानी कि बच्चों को पढ़ने के बारे में जो आंदोलन चलाया था वो चलाया था स्टैनले हॉल ने, जो कहाँ के थे, यूएसए के थे, ठीक है, स्टैनले हॉल। और इन्होंने ही सबसे ज्यादा बात की थी आपकी जो एडोलोसेंस एज होती है ना, एडोलोसेंस एज, इसके बारे में सबसे बात, ज्यादा बात किसने की थी, स्टेनले हॉल ने की थी, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके बाद हमारे पास आता है स्टेजेस ऑफ child development, यानी कि जो बाल विकास है उसकी कौन-कौन सी स्टेजेस होती हैं, हम उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए आगे, सबसे पहले हमारे पास आता है प्रीनेटल स्टेज, ठीक है, प्रीनेटल स्टेज। अब ये क्या होता है, देखिए आप, आपकी जो प्रीनेटल स्टेज होती है ना वो आपकी कब, कब से कब तक होती है, वो होती है आपकी 9 मंथ की। जो आपकी प्रीनेटल स्टेज है ना वो आपकी 9 मंथ की होती है, यानी कि जब आप गर्भ में होते हैं, ठीक है, जब आप माँ के पेट के अंदर होते हैं, तो वो जो स्टेज होती है ना वो आपकी प्रीनेटल स्टेज होती है, जिसको बोलते हैं प्रसव पूर्व अवस्था। देखिए अब इसके बारे में क्या पढ़ते हैं हम, यानी कि जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तब से ही उसका क्या हो जाता है, विकास स्टार्ट हो जाता है, यानी कि बच्चे के जन्म से पहले ही उसका development स्टार्ट हो जाता है। देखिए जो बच्चे का development है ना वो नॉर्मल सी बात है, जब दो सेल से बच्चा बनना स्टार्ट होता है ना, एक्स और वाई या एक्स और एक्स, ठीक है, तब से ही बच्चे का जो development है वो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखिए आगे हम इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, जो हमने एरियाज पढ़े थे ना development के, नॉर्मली फिजिकल development, आपका cognitive development, आपका socio-emotional development, ठीक है। तो ये जो मेन मेन हमारे जो एरियाज थे ना, अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे। अब जो ये स्टेजेस हैं, इन स्टेजेस के अंदर जो बच्चे का development है वो इन एरियाज के अकॉर्डिंग कैसे होता है, ठीक है, अब हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए जैसे प्रीनेटल स्टेज है तो इसके अंदर जो बच्चे का फिजिकल development है ना वो कैसे होता है, हम इस बारे में पढ़ेंगे। देखिए इस स्टेज में बच्चे का जो फिजिकल development है ना वो सबसे तेज होता है, ठीक है, इस चीज को आप याद रखना, सबसे तेज बच्चे का जो फिजिकल development है वो कब होता है, आपकी प्रीनेटल स्टेज के अंदर। बच्चा दो सेल से एक कंप्लीट रूप ले लेता है सिर्फ 9 मंथ के अंदर, ठीक है, तो हो गया ना सबसे ज्यादा तेज। अब भाई बच्चा दो सेल से स्टार्ट होता है और 9 मंथ के अंदर वो एक कंप्लीट बच्चा बन जाता है, ठीक है। तो फिजिकल जो development है वो आपकी प्रीनेटल जो स्टेज है उसमें सबसे तेज होता है, ठीक है। आगे देखिए भाई आपका cognitive development, आपका socio-emotional development और आपका लैंग्वेज development, ठीक है, एटसेट्रा, यानी कि इससे और भी जो development है, तो इस स्टेज के बारे में, इन डेवलपमेंट्स के बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि जो बच्चा है उसने अभी जन्म नहीं लिया है, वो माँ के गर्भ में है, ठीक है ना। तो फिजिकल development तो हम बता सकते हैं, अगर भाई बच्चा धीरे धीरे बड़ा हो रहा है इस चीज के बारे में तो हम बता सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो बाकी development है ना उनके बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते। हम कैसे बता सकते हैं भाई बच्चा क्या सोच रहा है? cognitive development के बारे में नहीं बता सकते, बच्चा कितना इमोशंस है बच्चे के अंदर, सामाजिक तो अभी बच्चा हुआ ही नहीं है, ठीक है, तो हम किसी भी चीज के बारे में नहीं बता सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए उसके बाद हमारी आती है इन्फेंसी स्टेज, जिसको हम शैशवावस्था भी बोलते हैं। ये कब से कब तक होती है आपकी? जीरो से दो वर्ष तक होती है, ठीक है। अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं। जीवन की आधारशिला वह महत्वपूर्ण काल माना जाता है किसको? इन्फेंसी स्टेज को। भाई देखिए सी टेट के अंदर जो फैक्चुअल क्वेश्चन है ना नहीं आते हैं आपके, एस टेट हो गया, रिट वगैरह हो गया, यूपी टेट हो गया, इन सब के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। अब जीवन की जो आधारशिला या महत्वपूर्ण काल है ना, किसको माना गया है? आपकी इन्फेंसी स्टेज को माना जा, जाता है, शैशवावस्था को माना जाता है, ठीक है। आगे देखिए, इन्फेंसी स्टेज को इलॉजिकल थिंकिंग की स्टेज किसने बोला है? ये बोला है आपके पियाजे ने। ये आप याद रख सकते हो, क्योंकि सीटेट के अंदर पियाजे की थ्योरी के बारे में है हमारे टॉपिक के अंदर, ठीक है। तो इन्फेंसी स्टेज को इलॉजिकल थिंकिंग की स्टेज किसने कहा है? पियाजे ने कहा है, यानी कि बच्चा इलॉजिकल सोचता है, ठीक है। आगे देखिए, सीखने का जो आदर्श काल है ये किसने बोला है? वैलेंटाइन ने बोला है। सीखने का आदर्श काल किस स्टेज को? इन्फेंसी स्टेज को किसने बोला है? वैलेंटाइन ने बोला है, ठीक है। आगे देखिए, इस एज को हम टॉय एज भी बोलते हैं, यानी कि खिलौनों की आयु, या फिर इमिटेटिव एज भी बोलते हैं। इमिटेटिव का मतलब क्या होता है? नकल, यानी कि बच्चा कैसे सीखता है? नकल से सीखता है, तो इसको क्या बोलते हैं? इन्फेंसी स्टेज को, ठीक है। इसका मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था नकल के बारे में। अब जो आप करते हो ना, आपका बच्चा आपको देखकर वैसे ही करने की कोशिश करता है, ठीक है। तो हम इसको इमिटेटिव एज भी बोलते हैं, ठीक है। आगे देखिए, फिजिकल development, इस स्टेज में प्रीनेटल स्टेज की तुलना में विकास कैसा होता है? थोड़ा सा स्लो हो जाता है, ठीक है। भाई प्रीनेटल स्टेज थी, उसके अंदर जो फिजिकल development था वो सबसे फास्ट हो रहा था। भाई एक बच्चा है वो दो साल से नाइन मंथ का बन गया, ठीक है, नाइन मंथ में कंप्लीट बेबी बन जाता है, ठीक है। तो जो फिजिकल development है ना अगली स्टेज में, इन्फेंसी स्टेज के अंदर, वो क्या हो जाता है? थोड़ा सा स्लो हो जाता है, ठीक है। लेकिन इस स्टेज में अपना जो बच्चा है ना वो अपनी बॉडी पर थोड़ा क्या करता है? कंट्रोल डेवलप करने लगता है, यानी कि वो धीरे धीरे क्या करेगा? उठना स्टार्ट करेगा, धीरे धीरे चलना स्टार्ट करेगा। भाई बेशक उसका जो development है वो स्लो हो रहा है, लेकिन वो अपनी बॉडी पर क्या कर रहा है? कंट्रोल बनाने लग रहा है, ठीक है। आगे देखिए, cognitive development की बात करते हैं। अब जो आपकी इन्फेंसी स्टेज है ना, उसमें जो cognitive development है वो प्रीनेटल स्टेज की तुलना में थोड़ा सा ज्यादा होता है, ठीक है, यानी कि स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। हम समझने लगते हैं कि बच्चा कुछ कुछ सोचने लगा है। भाई जो प्रीनेटल स्टेज थी उसके अंदर तो नॉर्मल सी बात है, हमें पता ही नहीं था क्योंकि बच्चा माँ के गर्भ में था, अगर उसका development हो रहा है या नहीं हो रहा है। लेकिन जो आपकी इन्फेंसी स्टेज है उस टाइम बच्चा पैदा हो चुका है, तो हम कहीं ना कहीं आइडिया लगा लेते हैं कि बच्चे का क्या हो रहा है, cognitive development भी हो रहा है, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट उसके बाद हमारे पास आता है socio-emotional development. अब ये क्या होता है भाई, नॉर्मल सी बात है, बच्चे ने जन्म ले लिया तो बच्चा क्या होगा, समाज में आ चुका है ना, और उसका समाज उस समय कौन होता है, जो आपकी ये स्टेज है इन्फेंसी स्टेज 0 से 2 साल की, तो उस समय बच्चे के लिए उसका समाज क्या है, उसकी फैमिली होती है। यानी कि सोशलाइजेशन किससे होता है बच्चे का, उसकी फैमिली की वजह से होता है। ये हमने सोशलाइजेशन जो चैप्टर पढ़ा था ना उसके अंदर भी डिस्कस किया था, ठीक है। इस स्टेज में बच्चे की जो लैंग्वेज है वो भी क्या होने लगती है, डेवलप होने लगती है, ठीक है। और 2 साल तक आते आते बच्चा क्या करता है, अच्छे से बोलना भी स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो यानी कि जो बच्चे का socio-emotional development है वो इन्फेंसी स्टेज में किसकी वजह से होता है, फैमिली की वजह से होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, उसके बाद हमारी नेक्स्ट स्टेज आती है अर्ली चाइल्डहुड स्टेज, यानी कि प्रारंभिक पूर्व बाल अवस्था, ठीक है। ये कब से कब तक होती है, 2 से 6 साल तक होती है आपकी, ठीक है। और इसको हम क्या क्या बोलते हैं, इसको हम प्लेस बोलते हैं, प्री गैंग एज भी बोलते हैं, गैंग एज नहीं बोल रहे हैं, याद रखना आप, इसको हम बोल रहे हैं प्री गैंग एज, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं, यूनिक एज भी बोलते हैं। आगे चलिए, अब इस स्टेज के अंदर हम फिजिकल development के बारे में बात करेंगे। तो जो आपकी प्री चाइल्डहुड स्टेज है उसके अंदर जो आपका फिजिकल development है ना वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है, ठीक है। आपका फिजिकल development क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। सबसे फास्ट किसमें था, प्रीनेटल स्टेज में, उससे थोड़ा सा कम किसमें हो गया था, आपकी इन्फेंसी स्टेज के अंदर, और अब उससे ज्यादा और डाउन हो जाएगा, यानी कि और ज्यादा स्लो हो जाएगा, कब, आपकी अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर। लेकिन देखिए आगे, लेकिन बच्चा अपनी बॉडी पर कंट्रोल और ज्यादा अच्छे से करने लगता है। भाई अभी बच्चा क्या कर रहा था, हाथों पर उठने की कोशिश कर रहा था, और अब वो क्या करेगा, चलने लगेगा पैरों के ऊपर, ठीक है। धीरे धीरे क्या करेगा, दौड़ने लगेगा, यानी कि उसका अपनी बॉडी के ऊपर जो कंट्रोल है ना वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, ठीक है। आगे देखिए, cognitive development, इन्फेंसी स्टेज की तुलना में इस स्टेज में जो cognitive development है ना वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। भाई बच्चा समझने लग गया है चीजों को, ठीक है, वो इरिवर्सिबल थिंकिंग करने लग जाता है, समझ रहे हो आप। तो जो cognitive development है ना वो इन्फेंसी स्टेज की तुलना में इस स्टेज के अंदर क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। आगे देखिए, लैंग्वेज development, भाई नॉर्मल सी बात है, बच्चा सामाजिक तो हो रहा है, अब वो क्या करेगा, घर से निकलना स्टार्ट कर देता है, आपके पड़ोस में जाएगा, पार्क वगैरह वगैरह के अंदर जाएगा, आपके पड़ोसियों से मिलेगा, ठीक है। तो जैसे जैसे बच्चा उनसे मिलेगा ना तो कुछ ना कुछ बच्चे को सीखने को मिलेगा, वो बातें करेगा, ठीक है, कुछ ना कुछ नए वर्ड्स सुनेगा उनके पास से, तो क्या होगा, उसका लैंग्वेज development होगा, ठीक है। तो इस चीज को आप याद रखना जो बच्चे का लैंग्वेज DEVELOPMENT सबसे फास्ट कब होता है, सबसे ज्यादा फास्ट कब होता है, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर। और ये चीज आप रटना नहीं है, आप अच्छे से लॉजिक लगाकर समझिए, ठीक है भाई। जब बच्चा इन्फेंसी स्टेज में था, मतलब 0 से 2 साल तक का, कब कहाँ रहता था, अपने घर के अंदर रहता था ना, बाहर थोड़े ना निकल पाता था, तो वो लिमिटेड लोगों के बीच में है, तो उसका जो लैंग्वेज DEVELOPMENT है वो भी लिमिटेड होगा। लेकिन जैसे ही वो अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर आता है ना, तो क्या करता है, घर से बाहर निकलना स्टार्ट करता है, पार्क में जाएगा बच्चों के साथ खेलने के लिए, पड़ोसियों से मिलेगा। तो जब ज्यादा लोगों के कॉन्टेक्ट में आएगा तो कुछ ना कुछ सुनेगा ना, कुछ नए नए वर्ड्स को सुनेगा ना वो, तो उसका लैंग्वेज DEVELOPMENT होगा ही, नॉर्मल सी बात है। तो सबसे ज्यादा फास्ट कब होता है उसका, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर। आगे देखिए socio-emotional development, इसके बारे में देखते हैं हम। बच्चे का सोशलाइजेशन भी सबसे फास्ट होता है कब, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज में। और वही चीज मैंने आगे लिखी है, क्योंकि बच्चा इस स्टेज में घर से बाहर निकलने लगता है, वह पार्क में, नेबर्स में, इनके घर पर क्या करता है, जाने लगता है, और जिससे उसका क्या होता है, सोशलाइजेशन फास्ट होता है। इसलिए ही इस स्टेज में बच्चे का लैंग्वेज DEVELOPMENT है वो भी क्या होता है, सबसे फास्ट होता है। दोनों चीजें मैंने एक साथ एक्सप्लेन कर दी हैं आपको, ठीक है। आगे चलते हैं। अर्ली चाइल्डहुड जो स्टेज होती है ना, उसमें बच्चे पर जो सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है वो पड़ता है अपने टीचर्स का, अपने पीयर ग्रुप्स का। जब मैंने पीछे टॉपिक करवाया था तो वहां पे भी मैंने आपको बताया था, अब बच्चे के लिए इस एज के अंदर है ना टीचर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, ठीक है। आपने कई बार नोटिस किया होगा, अगर टीचर ने कोई क्वेश्चन गलत भी बता दिया ना, और घर पे आने पर जब माता पिता उसको बता रहे हैं कि आपके टीचर ने ये क्वेश्चन गलत बता दिया, तो भी बच्चा नहीं मान रहा है, वो बोलता है कि नहीं मेरे टीचर ने बताया है, और अगर टीचर ने बताया है तो ये चीज सही है, ठीक है ना। तो बच्चे के लाइफ में टीचर का इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। तो इसलिए बोला गया है अब जो अर्ली चाइल्डहुड जो स्टेज है आपकी 2 से 6 साल तक की जो एज है, उसके अंदर बच्चे पर जो सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा वो के टीचर्स का पड़ेगा, और जो उसके समकक्षी हैं यानी कि जो उसके साथ रहते हैं उनका पड़ता है, ठीक है। यानी कि बच्चे का जो सोशलाइजेशन है इस स्टेज में किससे होता है, मेनली स्कूल से। क्यों? क्योंकि स्कूल में तो होते हैं टीचर्स और उसके जो पीयर ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो जो स्कूल से अगर आपसे पूछता है कि भाई बच्चे का जो DEVELOPMENT है वो स्कूल की वजह से कब होता है, तो कब होता है, अर्ली चाइल्डहुड स्टेज के अंदर, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास मिडल, या फिर हम लेट चाइल्डहुड भी बोल देते हैं, हिंदी में बोलते हैं उत्तर बाल्यावस्था। और इसका जो टाइम पीरियड क्या होता है, 6 से 11 साल तक, ठीक है। इसको बोलते हैं हम गैंग एज, यानी कि जो उसके समकक्षी थे ना, या जो उसके फ्रेंड्स है ना, उनका ये कहीं ना कहीं परमानेंट मेंबर बनना स्टार्ट कर देता है, ज्यादा मिलने गुलने लगता है बच्चों के साथ, ठीक है। तो इसलिए इसको बोलते हैं गैंग एज। याद रखना आप, प्री गैंग एज पूछे तो क्या होगा आपकी प्री चाइल्डहुड जो स्टेज है आपकी वो होगी, लेकिन अगर वो लेट या मिडल चाइल्डहुड स्टेज के बारे में पूछ रहा है तो वो क्या कहलाएगी आपकी, गैंग एज कहलाएगी, ठीक है। दोनों याद रखना आप। अब आगे देखते हैं, इस स्टेज में फिजिकल DEVELOPMENT के बारे में बात करते हैं हम। फिजिकल DEVELOPMENT की स्पीड और ज्यादा कम हो जाती है। देखिए प्रीनेटल स्टेज में सबसे फास्ट थी, इन्फेंसी में थोड़ी सी स्लो हो गई, प्री चाइल्डहुड में और ज्यादा स्लो हो गई, और जो मिडल एज है ना, मिडल या लेट चाइल्डहुड, इसके अंदर और ज्यादा कम हो जाती है। लेकिन आगे देखिए, लेकिन जो बच्चे की बॉडी पर जो कंट्रोल्स है ना वो और ज्यादा अच्छे से होने लगते हैं, ठीक है। यानी कि बच्चा अगर पहले चलना सीख रहा था तो वह दौड़ना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना, यानी कि उसका अपनी बॉडी के ऊपर कंट्रोल बहुत ज्यादा अच्छे से होने लग गया है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लेट चाइल्डहुड, ठीक है। आगे देखिए, cognitive development के बारे में बात करते हैं इस स्टेज के अंदर। तो बच्चे का जो cognitive development है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है धीरे धीरे। आप नोटिस कीजिए, प्रीनेटल जो स्टेज थी वहां पे हम बता ही नहीं सकते थे अगर भाई cognitive development क्या होता है। उसके बाद हमारे पास इन्फेंसी स्टेज आई, हमने वहां पे सोचना स्टार्ट किया कि भाई बच्चा कहीं ना कहीं cognitive development होता है, ठीक है। फिर आपकी प्री चाइल्डहुड आई, वहां पे हमने बताया अगर भाई बच्चे ने हंड्रेड परसेंट सोचना स्टार्ट कर दिया है, वो इलॉजिकल थिंकिंग दे रहा है, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी मिडल या लेट चाइल्डहुड। अब यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे बच्चे लॉजिकल सोचना स्टार्ट कर देते हैं, उन्हें चीजों के पीछे का जो रीजन है ना वो पता होने लगता है कि ये चीजें किस लिए हो रही हैं, किस वजह से हो रही हैं, ठीक है। तो यानी बच्चे का जो cognitive development है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। आगे देखिए, लैंग्वेज DEVELOPMENT के बारे में बात करते हैं। तो बच्चे का जो लैंग्वेज DEVELOPMENT है ना वो भी क्या होता है, बढ़ता है स्टेज के अंदर, ठीक है। बच्चा ज्यादा वर्ड सीखने लगता है। भाई नॉर्मल सी बात है, बच्चा स्कूल जाने लग गया, बाहर दोस्तों से मिलने लग गया, तो नए नए वर्ड से सुनेगा ना, नई नई चीजें सीखेगा ना, तो क्या होगा इससे, उसका लैंग्वेज DEVELOPMENT भी बढ़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, उसके बाद आपके पास आता है आपका socio-emotional development. अब ये क्या होता है, अब देखिए आप, हम इसके बारे में बात करते हैं कि भाई ये क्या होता है, ठीक है। इस स्टेज के अंदर जो बच्चे पर है ना, जो टीचर का जो इफेक्ट है वो कम होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। यानी कि जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है ना, तो टीचर का रोल उसकी लाइफ में कम होना स्टार्ट हो जाता है, और किसका बढ़ जाता है, उसके जो समकक्षी है ना, उसके जो फ्रेंड्स है ना, उनका रोल क्या होता है, बढ़ने लग जाता है। और ये वो स्टेज है जहां पर बच्चे क्या बनाने लगते हैं, अपने परमानेंट फ्रेंड्स बनाने लगते हैं, जो बोलते हैं परमानेंट फिक्स जो दोस्त हो जाते हैं, भाई ये मेरा पक्का दोस्त है, बोलते हैं ना छोटे बच्चे, तो वो परमानेंट फ्रेंड्स बनाने लग जाते हैं। किस स्टेज के अंदर, मिडल चाइल्डहुड स्टेज के अंदर, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। उसके बाद आती है आपकी एडोलोसेंस, यानी कि किशोरावस्था, और ये होती है आपकी ग्यारह साल से लेकर अठारह साल तक, ठीक है। अब इसमें देखते हैं हम फिजिकल DEVELOPMENT की बात करते हैं। इस स्टेज में जो आपका फिजिकल DEVELOPMENT है ना, वो अचानक से बहुत ज्यादा तेज हो जाता है। अब तक तो DEVELOPMENT क्या हो रहा था आपका, घटता हुआ आ रहा था, लेकिन जैसे ही एडोलोसेंस की जो एज आती है उसके अंदर जो आपका फिजिकल DEVELOPMENT है वो अचानक से बहुत तेज हो जाता है। और इस अचानक से जो तेज होता है ना, इस अचानक से तेज होने को बोला जाता है स्पर्ट ग्रोथ।
ठीक है, क्या कहते हैं? स्प्रिट ग्रोथ। ठीक है, आप इस वर्ड को याद रखना। ठीक है, कब होता है ये? एडोलोसेंस एज के अंदर होता है। ठीक है, आगे देखिए, एडोलोसेंस एज के स्टार्टिंग पीरियड्स को क्या बोलते हैं हम? प्यूबर्टी बोलते हैं, यानी कि यौवनारंभ, यानी कि यौवन का आरंभ हो रहा है, तो इसको बोलते हैं हम प्यूबर्टी। यानी कि एडोलोसेंस एज के जो स्टार्टिंग का जो पीरियड होता है, 11 साल से जब स्टार्ट होता है बच्चा, तो उसको बोलते हैं प्यूबर्टी, यौवनारंभ। ठीक है, और ये क्यों होता है? ये होता है आपके हार्मोन्स के अंदर चेंजमेंट होने की वजह से। इसकी वजह से? हार्मोन्स के अंदर चेंजमेंट होने की वजह से, जिससे लड़का और लड़की के अंदर क्या होने लगता है? डिफरेंस होने लगता है। ठीक है, जैसे देखिए, जैसे लड़के और लड़की की जो वॉइस है ना, उनमें चेंज मिलेगा आपको। लड़की की आवाज क्या हो जाएगी? भारी हो जाएगी। लड़की की आवाज कैसी हो जाएगी? पतली होने लग जाएगी। ठीक है, इसके अलावा देखिए जो गर्ल्स हैं उनके अंदर पीरियड्स आने की शुरुआत हो जाएगी। ठीक है, यानी कि जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है वो कहीं ना कहीं लड़कियों में आनी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, और जो बॉयज हैं उनके फेस पर क्या आने लग जाएंगे? बाल आने लग जाएंगे, यानी कि दाढ़ी मूछ आने लग जाएगी लड़कों के अंदर। ठीक है, आगे देखिए, इमोशंस का चेंज होना, यानी कि लड़के और लड़कियों में जो इमोशंस हैं वो चेंज होने लगते हैं। ठीक है, आगे देखिए, सबसे फास्ट फिजिकल जो development है, अगर आपसे पूछा जाता है कि भाई जो सबसे फास्ट फिजिकल development कब होता है, तो आप इस चीज को याद रखना, सबसे पहले तो आएगा प्रीनेटल स्टेज के अंदर, और अगर आपका ये ऑप्शन के अंदर नहीं है तो आप चूज करोगे एडोलोसेंस एज को। ठीक है, क्योंकि सबसे फास्ट आपका प्रीनेटल स्टेज में होता है। अगर जो बच्चा है ना वो 9 मंथ के अंदर कंप्लीट बन जाता है 2 सेल से। ठीक है, और उसके बाद कब होता है आपका एडोलोसेंस एज के अंदर सबसे फास्ट फिजिकल development होता है। इस चीज को याद रखना। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद बात करते हैं हम cognitive development की। अब ये क्या होता है, देखिए इस स्टेज में cognitive development सबसे फास्ट होता है, सबसे ज्यादा फास्ट होता है। याद रखना आप, बच्चे लॉजिकल के साथ साथ साइंटिफिक भी सोचने लगते हैं, यानी कि अब तक तो वो यही सोच रहे थे कि भाई ये चीज क्या है, लॉजिकली सही है या गलत है। ठीक है, लेकिन अब वो साथ साथ साइंटिफिक भी सोचने लगेंगे, अगर भाई ये सही है तो क्यों सही है, अगर ये गलत है तो गलत क्यों है, इस चीज के बारे में भी वो क्या करेंगे, सोचना स्टार्ट कर देते हैं। तो cognitive development भी क्या हो रहा है, सबसे फास्ट हो रहा है। आगे देखिए, हम socio-emotional development की बात करते हैं, तो इस स्टेज में जो इमोशंस होते हैं ना वो सबसे ज्यादा चेंजमेंट आता है इमोशंस के अंदर। ठीक है, कभी बच्चे अचानक से क्या हो जाएंगे, सैड हो जाएंगे, तो कभी क्या हो जाएंगे, हैप्पी हो जाएंगे। ठीक है, तो यानी अचानक से सैड होना और अचानक से हैप्पी होना किस एज की प्रॉपर्टी है, आपकी एडोलोसेंस की। ठीक है, आगे देखिए, एडोलोसेंस स्टेज में बच्चे पर जो सबसे ज्यादा इफेक्ट होता है ना वो अपने पीयर ग्रुप्स का होता है, अपने फ्रेंड्स का होता है, अपने दोस्तों का, यानी ठीक है, वह अपने दोस्तों की बात क्या करता है, सबसे ज्यादा मानता है, और पेरेंट्स के साथ क्या करता है, दूर रहने लगता है, उनकी बातें मानता नहीं है। अगर पेरेंट्स उसके साथ रोक टोक करते हैं तो वो चीज उसको पसंद नहीं आती है। ठीक है, ये आपकी एडोलोसेंस की कुछ प्रॉपर्टीज हैं। ठीक है, आगे देखिए, फादर ऑफ एडोलेसेंस एज, यानी कि जो आपकी एडोलेसेंस, आपकी जो किशोर अवस्था है, उसके जनक या उसके फादर किसको बोला जाता है? स्टेनले हॉल को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? स्टेनले हॉल को। तनाव, तूफान और संघर्ष की अवस्था भी कहा जाता है किसको? एडोलेसेंस एज को। और ये किसने बोला है? ये आपके स्टेनले हॉल ने बोला है। ठीक है, आगे देखिए, जीवन का सबसे कठिन काल किसको कहते हैं? एडोलेसेंस स्टेज को बोलते हैं। और क्या कहते हैं इसके अलावा? गोल्डन एज भी बोलते हैं। ठीक है, तो आपका गोल्डन एज हो, चाहे जीवन का सबसे कठिन काल हो, चाहे तनाव, तूफान या संघर्ष की अवस्था हो, ये सब क्या होती हैं? आपकी एडोलोसेंस जो एज है या जो स्टेज है उसको बोला जाता है। ठीक है, इसके अलावा और देखिए, the bridge between childhood and adulthood, यानी कि वयस्कता, इसकी बीच का जो ब्रिज है वो किसको बोला जाता है? आपकी एडोलोसेंस एज को बोला जाता है। भाई चाइल्डहुड का मतलब क्या हो गया? आपकी बाल्यावस्था, जो कब से कब तक होती है? दो से ग्यारह साल तक। ठीक है, और जो अडल्टहुड है, जो वयस्क जब आप हो जाते हैं, वो बोला जाता है कि हमारे जो इंडिया है ना, भारत के अंदर जो अडल्टहुड की जो एज मानी गई है वो मानी गई है अठारह साल। ठीक है, यानी कि अठारह साल मानी गई है। ठीक है, तो जो ये बीच का गैप पीरियड होता है ना, ग्यारह से लेकर अठारह तक का जो बीच का गैप हो गया ना, इस गैप को क्या बोलते हैं हम? एडोलोसेंस एज बोलते हैं। तो the bridge between the childhood and adulthood क्या होता है? आपकी एडोलोसेंस एज होती है। ठीक है, आगे देखिए, इश्यू ऑफ development. देखिए हमने development लगभग कंप्लीट पढ़ लिया, लेकिन कुछ इश्यूज हैं development के बारे में, यानी कि development के बारे में जो अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट है ना, उनके कुछ मतभेद रहे हैं development को लेकर, तो हम उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए जैसे फर्स्ट है आपका development is a continuous process, और जो ये आपका जो इश्यू था ना, ये सोल्व हो गया था। ठीक है, हमने पहले भी हम पढ़ चुके हैं। अब development क्या है? एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। पियाजे ने क्या बताया था इसको? डिसकंटिन्यूअस बताया था। क्यों? उन्होंने स्टेजेस दी थी, उन्होंने बोला था कि जो development है वो स्टेजेस के अंदर होता है, जबकि वाइगोत्स्की ने क्या बताया था? अब जो development है वो कैसा होता है? आपका कंटिन्यूअस होता है। ठीक है, आगे देखिए सेकंड नंबर पर role of nature versus nurture. आपको मैंने बताया था नेचर का मतलब आप याद रखना, नेचर का मतलब है आपकी हेरिडिटी से रिलेटेड। ठीक है, और जो नर्चर है, नर्चर का मतलब है आपके एनवायरमेंट से रिलेटेड। तो जो साइकोलॉजिस्ट थे ना, उनके बीच में मतभेद था। अब जो आपका development है उसके अंदर किसका रोल ज्यादा है, हेरिडिटी का रोल ज्यादा है या फिर एनवायरमेंट का रोल ज्यादा है। ठीक है, तो ये चीज मैंने आपको एग्जांपल देकर बताया था कि हम नहीं बता सकते हैं। काफी लोगों का क्या होता है भाई, हेरिडिटी अच्छी होती है लेकिन एनवायरमेंट अच्छा नहीं मिल पाता, तो अनसक्सेसफुल हो जाते हैं। ठीक है, लेकिन कुछ लोगों का क्या है, उनको एनवायरमेंट अच्छा मिला तो उनकी हेरिडिटी अच्छी नहीं थी, फिर भी वो सक्सेस हो गए। ठीक है, तो हम ये नहीं बता सकते कि किसका रोल कितना है, बस हाँ इतना कंफर्म है अगर दोनों का रोल होता है। ठीक है, आगे देखिए, Early experiences versus late experiences, ये भी क्या हुआ आपका अनसोल्ड रह गया, ये भी सोल्व नहीं हो पाया। क्यों? देखिए कुछ साइकोलॉजिस्ट ने बोला कि जो बच्चा जब जन्म ले लेता है ना, तो उसके जो स्टार्टिंग के साल होते हैं, चार से पाँच छह साल तक जब बच्चा होता है, वो उसके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। उस समय ही बच्चे की जो मैक्सिमम चीजें हैं ना वो डेवलप होती हैं, और उस समय ही बच्चा सबसे ज्यादा विकसित होता है, तो वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसके लिए। उस समय आप बच्चे के एम भी फिक्स कर सकते हो कि आप बच्चे को आगे चलकर क्या बनाओगे, ठीक है। तो कुछ लोगों का मानना था ये, और कुछ लोगों का मानना ये था अगर जो आप आज जितनी एज के हो ना, इससे पीछे के चार पाँच सौ साल होते हैं ना, उनका ज्यादा रोल होता है। जैसे आप मान लीजिए आज आप अठारह के हो, तो इन लोगों का मानना था कि जो आपके तेरह है ना, तेरह से जो अठारह साल का जो गैप है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जबकि अर्ली एक्सपीरियंस वाले थे ये बोलते थे कि जन्म से चार पांच साल तक, ठीक है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये भी क्या हुआ, अनसोल्व हुआ। क्यों? क्योंकि ये चीजें फिक्स नहीं थी। भाई कुछ का मानना था कि भाई चार पांच साल होंगे वो इंपॉर्टेंट होंगे, कुछ मान रहे थे नहीं भाई बाद का होगा, लेकिन ये चीजें फिक्स नहीं थी और ना ही फिक्स हो सकती है। क्यों? देखिए आप एग्जाम्पल से समझिए आप, भाई नॉर्मल सी बात है, स्टार्टिंग में बच्चा ने जन्म लिया तो हो सकता है भाई वो एक नॉर्मल फैमिली में पैदा हुआ हो, ठीक है, उसका जो आस पड़ोस है वो अच्छा ना हो, ठीक है, वो तो वो सही तरीके से सही चीजें नहीं सीख पाया हो, लेकिन बड़े होने के बाद उसे एक अच्छा एनवायरनमेंट मिला, अच्छे स्कूल मिली, तो हो सकता है वो लाइफ में अच्छा कर जाए। तो इसलिए ये इश्यू भी क्या नहीं हो पाया, अच्छे से सोल्व नहीं हो पाया, ठीक है। तो देखिए भाई आज की क्लास में इतना ही था। DEVELOPMENT जो टॉपिक है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। इसके अलावा इसके अंदर जैसे हेरिडिटी था, एनवायरनमेंट था, इनकी वीडियोस मैंने अलग से डाली थी, ठीक है, जहां पे हमने अच्छे से इनके बारे में डिस्कशन किया था। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। बार बार इन नोट्स को आप रिवाइज कीजिए, ठीक है ना। पहले आप थ्योरी क्लासेस देखिए, उसके बाद इनके पीवाईक्यू जो क्वेश्चंस हैं उनको आप सोल्व करिए प्लेलिस्ट में जाकर, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपको वीडियो टाइम पर मिले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। आपको अलग से नोट्स बनाने की भी जरूरत नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए और बार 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 इनको बार बार रिवाइज कीजिए, ठीक है ना, और डायरेक्ट फिर प्रैक्टिस कीजिए। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.